हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल ईश्वरीज़ किचन में। आज हम देखेंगे simple and easy paneer biryani की रेसिपी। इस वीडियो को ज़रूर LIKE करें और मेरे चैनल को SBSCRIBE करना ना भूलें। तो चलिए अब देखते हैं paneer biryani की रेसिपी। सबसे पहले Paneer मैरिनेट करेंगे, उसके लिए लेंगे एक कप दही। फिर डालेंगे एक बड़ा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला, एक बड़ा चम्मच पुदीना पाउडर या पुदीना के पत्ते, आधा चम्मच कसूरी मेथी, एक बड़ा चम्मच नमक, विनीगर या फिर नींबू का रस एक बड़ा चम्मच, अदरक लहसुन की पेस्ट एक बड़ा चम्मच, थोड़ी धनिया और इन सब मसालों को हमें दही के साथ मिक्स करना है। फिर उसमें 150 ग्राम Paneer डाल देंगे और Paneer को भी हल्के से दही के साथ मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद इसे 30 मिनट के लिए मैरिनेट करने साइड में रख देंगे। तीन कप पानी, उसमें दो कप चावल डाल देंगे, बासमती rice, दो बड़े चम्मच नमक डाल देंगे। ये rice को हमें सत्तर परसेंट तक ही कुक करना है। फिर डालेंगे रोज़ वाटर और इसे दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। हमारा चावल पक चुका है, इसे हम स्ट्रेन कर लेंगे। एक कढ़ाई में हमें तीन बड़े चम्मच तेल लेना है, उसमें एक तेज पत्ता डालेंगे, तीन से चार लौंग डालेंगे, दो इलायची, एक बड़ा चम्मच ज़ीरा। इन मसालों को हम सौटे कर लेंगे। फिर दो प्याज डालेंगे पतले कटे हुए और प्याज को हमें सुनहरा रंग आने तक फ्राई करना है। इसमें से आधा प्याज हम निकाल लेंगे। फिर एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और उसे भी सौटे कर लेंगे। फिर उसमें डालेंगे हमारा मैरिनेटेड Paneer और दो मिनट तक उसको भी पका लेंगे। अब हमारी Paneer की सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब गैस ऑफ कर देंगे और उसमें एक ही लेयर में चावल डाल देंगे। चावल को हमें इवनली स्प्रेड करना है। फिर उसके ऊपर डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला, धनिया, आधा चम्मच पुदीना पाउडर या फिर पुदीना के पत्ते, कसूरी मेथी आधा चम्मच, भुने हुए प्याज डाल देंगे।
तीन बड़े चम्मच केसर का दूध डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच गुलाब का पानी डाल देंगे। आधा कप चावल का पानी डाल देंगे। धीमी आंच पर 20 मिनट के लिए Biryani को दम देंगे। 20 मिनट बाद हमारी Biryani बनकर तैयार है। Biryani को निकालते टाइम इसे सेंटर से ना निकालें, साइड से निकालें और इसे सर्व करें। हमारी paneer biryani बनकर तैयार है।